हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं एक Exam Trooper यूट्यूब चैनल। तो देखिए, यहाँ पर हम उत्तर प्रदेश शिक्षा क्षेत्र से रिलेटेड कई बड़ी सारी अपडेट्स लेकर आपके साथ हाजिर हैं। तो यहाँ पर देखिएगा, इस वीडियो में LT Grade से रिलेटेड साथ ही जो यहाँ पर उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती है उसको लेकर कुछ बड़ी अपडेट्स आपके साथ शेयर करने वाले हैं। इससे पहले आपको बता दें कि यहाँ पर आपको उत्तर प्रदेश शिक्षा क्षेत्र से रिलेटेड सारी लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले उपलब्ध करवाई जाती है। तो इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले सब्सक्राइब करिएगा चैनल को रेड बटन दबाकर, साथ ही जो घंटी बटन है उसको दबाकर ऑल notification पर आपको करना है सेलेक्ट, जिससे कि आने वाली सारी अपडेट्स आपको यहाँ पर मिलती रहे सबसे पहले। ठीक है, तो शुरुआत यहाँ पर कर लेते हैं। सबसे पहला जो हमारा यहाँ पर पॉइंट है वो है जो उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती मामले में जो अतिरिक्त नियुक्ति है वो नहीं कर सकते हैं। यहाँ पर हाईकोर्ट ने आदेश जारी कर दिए कि जो उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती थी उसमें अतिरिक्त जो पद ऐड किए जा रहे हैं वो आप ऐसा नहीं कर सकते, साफ साफ हाईकोर्ट ने बोल दिया है। इससे क्या होगा कि भर्ती में एक नया मोड़ आ चुका है और जो अड़सठ सौ अभ्यर्थियों की जो अतिरिक्त चयन सूची जारी की गई है वो अब यहाँ पर उस पर तलवार लटक चुकी है। हो क्या रहा है यहाँ पर इस भर्ती में वो थोड़ा सा डिटेल्स में हम जान लेते हैं। देखिएगा, यहाँ पर जो उनहत्तर हज़ार शिक्षक पदों की भर्ती थी उस पर सरकार ने खुद ने माना है, एक्सेप्ट किया है कि इसमें कुछ घपला हुआ था और उसके कारण यहाँ पर हम अड़सठ सौ पद इसमें ऐड कर रहे हैं। और यहाँ पर इन चीज़ों को लेकर जो एक्स्ट्रा पद यहाँ पर ऐड कर रहे हैं उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के, के अंदर, उनको लेकर यहाँ पर जो है हाईकोर्ट ने साफ-साफ निर्देश दे दिया कि आप ऐसा नहीं कर सकते हैं। देखिएगा, यहाँ पर हाईकोर्ट ने साफ-साफ बोला है, जो यहाँ पर इलाहाबाद हाईकोर्ट की जो लखनऊ पीठ है इसने साफ-साफ कह दिया कि जो अट्ठारह दो हज़ार अट्ठारह में जो विज्ञप्ति आई थी उनहत्तर हज़ार रिक्तियों के लिए, उसमें अतिरिक्त बिना विज्ञापन के एक भी नियुक्ति नहीं की जा सकती है। आप बिना कोई अतिरिक्त विज्ञापन जारी किए जारी किए या फिर अन्य कोई नई वैकेंसी के फॉर्म में निकाले बिना जो है डायरेक्टली ऐसे कोई भी पद ऐड नहीं कर सकते हैं। आप यहाँ पर देखिएगा, ये चीज़ यहाँ पर साफ-साफ हाईकोर्ट ने बोल दी है। उसके साथ ही अगर यहाँ पर आप ऐसा करते हैं, मान लीजिए उनहत्तर हज़ार पदों पर आप जो है मतलब कि अड़सठ सौ और अभ्यर्थियों को जो है चयन कर रहे हैं, तो आप हमें ये बताइए कि कैसे जो है उनको आप पद देंगे या फिर किस तरीके से उनको सैलरी देंगे। क्या एक पद पर जो है दो व्यक्ति काम कर सकते हैं या फिर जो है क्या उनको वेतन प्राप्त मिले होगा। तो ये सारे सवाल जवाब जो है यहाँ पर हाई कोर्ट में हुए हैं। और उनके संदर्भ में देखिएगा, जो महाधिवक्ता है इस मामले में, जो महाधिवक्ता है वो कोर्ट को संतुष्ट तो नहीं कर सके, लेकिन कहा है कि राज्य ने पहले से नियुक्त उन अभ्यर्थियों को बाहर करने का कोई भी निर्णय नहीं लिया है जिन्होंने अड़सठ सौ उम्मीदवारों से कम अंक प्राप्त किए होंगे। ये साफ यहाँ पे बोला जा रहा है, थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा, ठीक है। उसके बाद में देखिएगा क्या कहा जा रहा है कि जो निजी प्रतिवादी हैं इनकी तरफ से पेश वकीलों ने भी सूची का बचाव करते हुए कहा है कि उन्होंने सामान्य श्रेणी के उम्मीदवारों के लिए मेधावी होने के कारण नियुक्ति किया जाना चाहिए, पहले नियुक्त किए गए उन लोगों को हटा दिया जाना चाहिए, हटा दिया जाना चाहिए। कोर्ट ने संबंधित पक्षकारों की जो है यहाँ पर 18 फरवरी को अपना पक्ष रखने का मौका दिया है। तो कोर्ट ने सारे सवाल जवाब करके बोला है कि 18 फरवरी तक जो है आप अपना पक्ष रख सकते हैं जो भी है। तो अगली सुनवाई इसकी होने वाली है 18 फरवरी को आपकी, ठीक है। तब तक ये जो भी अपडेट्स आती है आपको बीच बीच में यहाँ पर अपडेट दी जाएगी। साथ ही यहाँ पर इससे रिलेटेड कई सारे जो न्यूज़पेपर्स है उसमें अलग अलग तरीके से ये जो है खबरें सामने आ रही है, जिसमें इसमें यहाँ पर लिखा हुआ है कि कोटे के जो अड़सठ सौ अभ्यर्थी उनकी नियुक्ति पर अंतरिम रोक लगा दी गई है। तो यहाँ पर तक जब तक कुछ फाइनल डिसीजन नहीं हो सकता इस पर रोक लगा दी गई है, जो अंतरिम रोक कह सकते हो आप इसको, ठीक है। उसके बाद में देखिएगा यहाँ पर एक और न्यूज़पेपर बोल रहा है कि अड़सठ सौ अभ्यर्थियों की नियुक्ति पर लगी रोक, यहाँ पर सहायक शिक्षक भर्ती, यहाँ पर जो लखनऊ की बेंच है इसने इस पर भर्ती पर रोक लगा दी है। यहाँ देखिएगा अगर बात करते हैं तो उसके बाद में ये सारी चीज़ें अपडेट्स जो है इससे रिलेटेड थी, उनहत्तर हज़ार जो पदों पर भर्ती थी उससे रिलेटेड। अब आते हैं यहाँ पर एक जो दूसरी अपडेट है वो है LT Grade भर्ती को लेकर। यहाँ पर LT Grade भर्ती को लेकर भी एक बड़ी न्यूज़ आपके लिए जो है आई है और इसमें बोला गया है कि शिक्षकों के जो रिक्त पद है उन पर अधियाचन भेजने के जो निर्देश हैं वो जारी कर दिए गए हैं। तो यहाँ पर जो इसका प्रोसेस है वो शुरू हो चुका है LT Grade भर्ती के लिए। और यहाँ देखिएगा जो न्यूज़ है उसमें क्या कहा जा रहा है उसको आप थोड़ा सा देख लेते हैं। देखिएगा यहाँ पर बोला जा रहा है कि राजकीय कॉलेजों में शिक्षकों के अतिरिक्त पदों पर जो भर्ती प्रक्रिया है वो जल्द ही रफ्तार पकड़ सकती है, जल्द ही इसका notification जारी हो सकता है, क्योंकि इसका जो प्राथमिक जो मतलब कि जो शुरू प्रोसेस है वो शुरू हो चुका है। और शिक्षा निदेशक माध्यमिक ने अपर शिक्षा निदेशक राजकीय को पत्र लिखकर 10 दिनों के भीतर शिक्षकों के रिक्त पदों पर अधियाचन आयोग को भेजे। साथ ही यहाँ पर विभिन्न विषयों की जो अतिरिक्त प्रवक्ता पद है उन पर डीसी कराने के निर्देश भी जारी कर दिए हैं। यहाँ देखिएगा जो गौरतलब है कि जो सूबे के राजकीय विद्यालय उनमें सहायक अध्यापक एलटी पुरुष में जो प्रवक्ता विभिन्न विषय जो विषय हैं यहाँ पर इन पर लगभग एक हज़ार इकतीस पदों के डीपीसी कराने के निर्देश दिए हैं। साथ ही यहाँ पर जो न्यूज़ है उसमें कुछ और भी अपडेट्स यहाँ पर लिखी हुई है, ठीक है। तो देखिए शिक्षा निदेशक ने अपर शिक्षा निदेशक को पत्र लिख दिया है और प्रोसेस शुरू हो चुका है। जल्दी यहाँ पर जो है ये सारा जो चयन प्रोसेस है उसको कंप्लीट किया जाएगा और LT Grade पर जो है notification जारी किया जाएगा। अब यहाँ पर एक और जो अपडेट सामने आती है कि विद्यार्थी जो परेशान है कि कितने पदों पर ये भर्ती आ सकती है, ठीक है। चलिए इसको अभी थोड़ा सा विश्लेषण कर लेते हैं। अभी यहाँ पर अगर बात करते हैं तो लगभग 1200 पदों के लिए जो है ये भर्ती को लेकर जो है चर्चाएँ चल रही है, लेकिन यहाँ पर इस 1200 पदों के कारण जो है विद्यार्थी काफ़ी परेशान है कि जो पद है वो काफ़ी कम है और इनको बढ़ाने की यहाँ पर बात भी कही जा रही है छात्रों के द्वारा कि इनको बढ़ाया जाए। लेकिन एक चीज़ यहाँ पर ध्यान रखिएगा, जो पद हैं वो 1200 से बढ़कर जो है लगभग आपके छः सात हज़ार पद होंगे जहाँ तक है जो notification आएगा उसके अंदर, क्योंकि जो पिछली भर्ती 2016-17 में जो पद थे उसमें कुछ पद खाली थे, तो पिछली भर्ती को लेकर यहाँ पर जो है जो लगभग पाँच चार पाँच छः हज़ार पद खाली थे तो उनको भी इसके अंडर ऐड किया जाएगा। तो इस तरीके से यहाँ पर उनको ऐड करने के बाद में जो टोटल पद होंगे लगभग छः से सात हज़ार पद आपके सामने निकल आ आएंगे LT Grade के, ठीक है। तो यहाँ पर इन पदों पर आपकी भर्ती होने वाली है और जल्द इसकी जो प्रक्रिया वो शुरू हो चुकी है, जल्द इसको जो है जो आगे के अपडेट्स है वो आपको प्रोवाइड करवाई जाएगी, ठीक है। तो अभी के इस वीडियो में इतना ही था। जो भी अपडेट्स आती है आपको यहाँ पर मिलती रहेगी, तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।